अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज की इस वीडियो में चलो हम लोग जो है वो जो हम लोगों ने बायोटेक्नोलॉजी का जो आप लोगों से टेस्ट लिया था वो हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। असल में बात इस तरह से है कि हम लोगों ने जो है वो क्विक रिवीजन सीरीज़ स्टार्ट की हुई थी। तकरीबन हम लोगों ने ट्वेंटी फाइव चैप्टर्स उसमें क्विकली रिवाइज़ कर लिए थे। सिर्फ दो चैप्टर्स रहते थे, एक था हमारे पास बायोटेक्नोलॉजी और दूसरा हमारे पास था डीएनए एंड क्रोमोसोम्स। असल में ये चैप्टर इस तरह से है ना कि यहाँ पर इन चैप्टर्स में तकरीबन हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लाइक हम लोग इस चीज़ को स्किप नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम लोगों ने यही सोचा कि इस चैप्टर को अगर हम लोग MCQs के थ्रू क्विकली रिवाइज़ कर लें तो ये सबसे बेस्ट वे होगा, ठीक है। हम लोगों ने MCQs टेस्ट लिया, आप लोगों ने दिया, ठीक है। अब आप लोग जब ये वीडियो देखते तो आप लोगों के काफ़ी सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अब उसके बाद जब आप लोगों ने ये टेस्ट देने के बाद ये वीडियो सुन ली, उसके बाद आप लोगों को पता है क्या काम बनता है। आप लोगों को कम से कम ये पता चल जाएगा कि यार इस चैप्टर में क्या क्या पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं या MCQs किस तरह के आते हैं, ठीक है। लाइक किस टाइप्स के MCQs आते हैं इन चैप्टर्स में। तो हम लोग अब ये देखेंगे टेस्ट तो आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह के MCQs आते हैं। फिर जब आप लोग वो चैप्टर रीड करोगे, चैप्टर को पढ़ोगे, तो आप लोगों को खुद बहुत जो MCQs points होंगे आप लोगों के जहन में है कि यार हाँ इधर से इस इस पॉइंट में से इस तरह से MCQs बन सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली ये टेस्ट लेने का मकसद ही जस्ट ये था कि आप लोगों को पता चले कि यार आप लोगों ने एक टेक्स्ट में से किस तरह से MCQs points को निकालना होता है, ठीक है। बेसिकली मकसद इस टेस्ट का जस्ट यही था, ठीक है। तो आप लोगों ने क्या करना है कि ये वीडियो देखने के बाद अगर आप लोग दोबारा चैप्टर्स पर जाना चाहते हो तो आप लोगों ने उनको क्विकली रीड करना है, ठीक है। और MCQs points अपने पास निकाल कर नोट करने हैं, that is it. अगर फिर भी आपको समझ नहीं आती तो फिर हम लोग कोशिश करेंगे कि उसी तरह जिस तरह हम लोगों ने बाकी ट्वेंटी फाइव चैप्टर्स रिवाइज़ किए थे क्विकली, हम लोग इनको भी कर लेंगे, ठीक है। तो बगैर टाइम वेस्ट किए हुए हम लोग अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। अच्छा, इससे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जैसा कि हमारे पास नाइन्टी परसेंट जो व्यूअर्स होते हैं वीडियोस के वो नॉन सब्सक्राइबर होते हैं या वो आउटसाइडर्स होते हैं। तो आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप लोग काइंडली कर लें, क्योंकि ये आप लोगों की तरफ से इनाम होता है, हमारे लिए ये मोटिवेशन होती है जो कि हमें फर्दर हमारा काम करने पर मजबूर करती है। तो आप लोगों से ये एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। I think ये फर्स्ट वीडियो जिसमें मैं कह रहा हूँ, तो आप लोग यार कर लो। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास एमसीक्यू नंबर वन है, कहते हैं कि which one of the following method is most common to get the gene of interest. Option A from messenger RNA, option B directly cleaved from the DNA, option C synthesized in lab, option D from complementary DNA. तो हमारे पास जो है वो हम लोग जो है वो मैसेंजर आरएनए से जो है वो अपना gene of interest in most of the cases ले रहे होते हैं, ठीक है। मैसेंजर आरएनए हमारे पास जो है वो ये मैसेज लेकर आ रहा होता है और इसमें लाइक सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो इसमें स्टोर्ड होती है, तो इससे हम लोग अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है वो लेते हैं। So option A is correct in MCQ number one. Next हमारे पास एमसीक्यू नंबर टू में कहता है which one of the following type of the gene can be synthesized in lab. Option A small size gene, option B large size gene, option C mutant gene, option D normal gene. तो हम लोग जो है वो स्मॉल साइज जीन जो है वो लेबोरेटरी में सिंथेसाइज कर सकते हैं, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए।
एमसीक्यू नंबर थ्री में कहता है कि which enzymes are cut asymmetrically within the recognition recognition site such that a short single uh, stand and standard segment extend from the uh, five prime end. तो ये डिफरेंट एंजाइम्स हैं। अब यहाँ पर इस एमसीक्यू को देखकर आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा कि आप लोगों की बुक में इस तरह के टेबल्स हैं, ठीक है, जो कि इस तरह उनमें से इस तरह के एमसीक्यूज़ आ सकते हैं, ठीक है। तो उन टेबल्स को आप लोगों ने इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है कि वहाँ से इस टाइप के एमसीक्यूज़ आ सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन बी आप लोगों के पास करेक्ट है, ठीक है। तो आप लोगों ने कोशिश करना है कि जितने भी आप लोगों के पास बायोटेक्नोलॉजी वाले चैप्टर में टेबल्स हैं उसमें कुछ स्पेसिफिक चीज़ें मेंशन है तो वो आप लोगों ने लाजमी देख लेने हैं, ठीक है। वो इंपॉर्टेंट होते हैं, वहाँ से समटाइम्स एमसीक्यू आ जाता है। अगर आप लोग सारी चीज़ें नहीं देख सकते, कम से कम जो चीज़ें आप लोग देखते हो कम से कम उनको बिल्कुल अपनी फिंगर टिप्स पर याद रखो, ठीक है। एमसीक्यूज़ में से मैक्सिमम दो या तीन एमसीक्यूज़ आएंगे, इससे ज़्यादा नहीं आएंगे, दो से ज़्यादा I think नहीं आएंगे, क्योंकि बाकी चैप्टर्स भी हैं और हमारे पास ओवरऑल एमसीक्यूज़ की तादाद बहुत कम है, सिर्फ थर्टी फाइव एमसीक्यूज़ आपके चैप्टर्स में सॉरी बायोलॉजी पोर्शन में से आएंगे। सो आप लोगों ने जस्ट सुपरफिशियली लेकर चीज़ों को चलना है, ठीक है, बहुत डीप भी नहीं जाना, और बस जो जिस इन्फॉर्मेशन को आप लोग गेन कर सकते हो कर लो, लेकिन उसको इस तरह से गेन करो कि वो आपको भूले नहीं, और अगर वहाँ से एमसीक्यू होता है तो आप लोग को उसको गलत करने के चांसेस बिल्कुल ज़ीरो हों, ठीक है। आप लोग उसको हंड्रेड परसेंट कन्फर्म ही करके आना है। फिर नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर फोर में कहता है कि which one is not the property of good vector, ठीक है। Option A multiple cloning sites, option B origin of replication, option C antibiotic resistant gene and option D large size. तो हमारे पास जो है वो एक गुड वेक्टर जो होता है, ठीक है, उसमें हमारे पास पहली बात तो एक ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होती है। अब इसी ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन के रिलेटेड आपको आगे भी तीन चार एमसीक्यूज मिलेंगे, फिर आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये लाइक इस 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 टॉपिक में से, स्पेसिफिक टेक्स्ट में से किस किस तरह के एमसीक्यूज आ जाते हैं। अब यहाँ पर उसने बोला कि <clears throat> ऑप्शन सी में आप देखो तो antibody sorry antibiotic resistant gene, option D में कहते हैं लार्ज साइज। तो इसमें ऑप्शन ए करेक्ट है कि हमारे पास मल्टीपल क्लोनिंग साइट हमारे पास it is not the property of good vector, ठीक है। So option A is correct. MCQ five में कहते हैं कि the most important character of an ideal expression system is option A circular D circular DNA, option B long generation time, option C short generation time, option D small size. देखें <clears throat> एमसीक्यू को फॉर एग्जांपल अगर किसी स्टूडेंट को एमसीक्यू नहीं आता तो उसको गेस करने का एक तरीका होता है, ठीक है। अब गेस करने के डिफरेंट तरीके हैं, वो मैंने आपको हर एक वीडियो में एक एक दो दो लाइक पॉइंट्स बताए हैं जो जो या जिस जिस स्पेसिफिक एमसीक्यू पर इंप्लीमेंट होते थे। अब यहाँ पर इस एमसीक्यू में फॉर एग्जांपल अगर किसी को लाइक ऑप्शन नहीं पता, ठीक है, वो उसको नहीं आता कुछ भी, लाइक इस एमसीक्यू में कुछ भी नहीं पता, तो वो अब क्या करेगा? सिंपल is that आप लोग देखो कि क्या उन ऑप्शंस में कोई दो ऑप्शंस इस तरह से हैं जो आपस में अपोजिट हैं, ठीक है। अब देखो ऑप्शन बी और सी में ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट, लाइक एक का लॉन्ग कह रहा है और दूसरे का शॉर्ट कह रहा है।
तो आप फ़ौरन से बाकी जो ऑप्शन हैं उनको एलिमिनेट कर लो। एलिमिनेशन मेथड मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि आप लोगों ने एलिमिनेशन करने हैं एमसीक्यूज़ में। लाइक अगर आप लोग एलिमिनेशन नहीं करते, आप लोगों के पास चार चार ऑप्शन हैं तो आप लोगों के पास सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट चांस है कि आप उस एमसीक्यू को ठीक कर लें और सेवेंटी फाइव परसेंट चांस है कि आप उस एमसीक्यू को गलत कर लें। लेकिन अगर आप लोग ऑप्शन को एलिमिनेट करते हो तो आप देखो, आप लोगों ने फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ से ऑप्शन ए और डी को आप लोगों ने एलिमिनेट कर लिया। अब आप लोगों के पास टू ऑप्शन हैं, ठीक है। This means that आप लोगों के पास फिफ्टी परसेंट चांस है कि आप एमसीक्यू को ठीक कर लें और फिफ्टी परसेंट ही चांस है कि आप लोग उस एमसीक्यू को गलत कर लें। अब देखिए आप लोगों के पास जो है वो आप लोगों के एमसीक्यू को करेक्ट करने के चांसेस ट्वेंटी फाइव से कितने हो गए, फिफ्टी हो गए, लाइक उसके डबल हो गए। तो इस तरह आप लोग एलिमिनेशन मेथड करके अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हो and in the same that आप लोगों के एमसीक्यूज़ को ठीक करने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं और वो एमसीक्यू जो है वो मोस्टली आपका समटाइम्स ठीक भी हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है वो कहता है the most important character of an ideal expression system is option A circular gene DNA, option B long generation time, option C short generation time, option D small gene. तो इसमें हमारे पास जो है वो इसका शॉर्ट जनरेशन टाइम हमारे पास ये जो है वो एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है आइडियल एक्सप्रेशन सिस्टम का। So option C is correct. MCQ number six में कहते हैं the principle of PCR. PCR means polymerase chain reaction. Option A analysis of DNA, option B cloning of DNA, option C replication of DNA, option D isolation of DNA. तो आप लोगों के पास जो है वो <clears throat> जो पीसीआर है इसका जो हमारे पास जो है वो प्रिंसिपल है वो हमारे पास है डीएनए रेप्लिकेशन, ठीक है। So option C is correct. MCQ number seven में कहता है कि which one is the chain transmission method. Option A Sanger's method, option B Maxam Gilbert method Gilbert method, option C automated gene sequencing, option D DNA analysis. तो सिंपल is that हमारे पास सिंगर मेथड, ये मैक्सम गिलबर्ट मेथड, ये तीन मेथड्स I think या दो हैं, तो ये आप लोगों ने देखने हैं, ठीक है। इसमें से लाइक इसी तरह से एमसीक्यू पॉइंट्स उठाने हैं, सिंपल सिंपल चीज़ें, तो that is it. तो इसमें हमारे पास जो सिंगर मेथड है it is a main it is the chain transmission method है, ठीक है। So option A is correct. MCQ number eight में कहता है कि in which of the following technique the radioactive labelled dNTPase are used. Option A Sanger method, option B Maxam Gilbert method, option C automated gene sequencing and option D DNA analysis. तो आप लोगों के पास जो ऑटोमेटेड जीन सीक्वेंसिंग है ये हमारे पास ऐसी टेक्निक है जिसमें हम लोग रेडियो एक्टिव लेबल dNTPase use करते हैं, ठीक है। और हम लोगों ने ऊपर बात की थी कि हमारे पास चेन ट्रांसमिशन मेथड कौन सा है, वो सिंगर मेथड है। Sanger method is a chain transmission method और जो हमारे पास ऑटोमेटेड जीन सीक्वेंसिंग है इसमें हम लोग जो है वो radio active label dNTPase use कर रहे होते हैं। Option C is correct. MCQ number nine में कहता है the advantage of the animal cell culture. Option A artificial skin, option B study of the function of the neurons, option C antiviral vaccines and option D all of this. तो हम लोग जो है वो एनिमल सेल कल्चर का हमारे पास जो है वो जो आप लोगों के पास मेन फंक्शन है वो है आर्टिफिशियल स्किन, ठीक है। लाइक ये स्किन सर्जरी वगैरह या ये वो this and that जितनी भी होती हैं तो ये उससे है। Option A is correct. MCQ number ten में कहते हैं sequence of the nucleotides present on the DNA or gene is called, तो उसको हम लोग जीनोमिक मैप कहते हैं। ऑप्शन ए is correct, ठीक है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर जीनोमिक एंड जेनेटिक मैप में आप काफ़ी कंफ्यूज हुए होंगे, तो हमारे पास उसको हम लोग जीनोमिक मैप कहते हैं। Option A is correct. MCQ number eleven में कहते हैं how many base pairs make up human DNA, तो हमारे पास थर्टी थाउजेंड बेस पेयर्स हमारे पास जो है वो ह्यूमन डीएनए बनाते हैं। So option B is correct. MCQ number twelve में कहते हैं which culture is very useful to obtain some drugs compounds. Option A callus callus culture, option B anther culture, option C cell suspension culture and option D आप लोगों के पास है मेरिस्टेम कल्चर। तो आप लोगों के पास जो है वो uh, जो सेल सस्पेंशन कल्चर होता है it is very useful to obtain the some drugs compounds, ठीक है। So option C is correct, cell suspension culture. Next आप लोगों के पास एमसीक्यू नंबर थर्टीन में कहते हैं the mechanism of the DNA intake from the surroundings medium is called. Option A transduction, option B transformation, option C conjugation, option D translation. तो इसमें हमारे पास जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है इसमें ऐसा मैकेनिज्म है जिसमें जो है वो डीएनए टेक होता है फ्रॉम the surrounding medium, तो उसको हम लोग ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। अब देखिए सिंपल डेफिनेशंस भी आप लोगों ने देखा होगा कि वो आई हुई हैं, तो आप लोग कम से कम बाकी अगर कुछ भी नहीं कर सकते, लाइक आपके पास एक तो टाइम नहीं है या लाइक चैप्टर अभी समझ नहीं आ रहा, तो आप सिंपल जस्ट चैप्टर के अंदर जो जो डेफिनेशन है, एग्जाम्पल्स है, जस्ट ये दो चीज़ें भी कर लो तो आप लोगों का जो चैप्टर होता है वो ऑलमोस्ट वो क्लियर हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों के पास एमसीक्यू नंबर फोर्टीन में कहता है the hormones pair required to differentiate the callus. अब हमेशा कोई भी टेस्ट हो उसमें ये मैंने एमसीक्यूज डिफरेंट लाइक तरीक़ों से आप लोगों से पूछा है, ठीक है। समटाइम्स मैंने इसमें पूछा है कि रेशो कितनी है, लाइक बैलेंस्ड रेशो हम लोग यूज़, आई I think वो आगे भी एक दो एमसीक्यूज के रिलेटेड आएंगे। तो यहाँ पर देखो <clears throat> callus formation में हम लोगों ने ऑब्वियसली ऑक्सिन और साइटोकिनिन्स की रेशोज देख रहे होते हैं, ये बैलेंस्ड रेशो में होता है ये वो this and that. तो आप लोगों ने अगर पिछले प्रीवियस टेस्ट सॉल्व किए होंगे तो आप लोगों का ये कॉन्सेप्ट अभी बिल्कुल बिल्ड अप हो चुका होगा कि हम लोग जो है वो कैलस फॉर्मेशन के लिए हम लोग ऑक्सिन्स और साइटोकिनिन्स को यूज़ करते हैं और इनकी जो रेशो होती है वो हम लोग बैलेंस्ड रेशो लेते हैं, ठीक है। जितनी रेशो हम लोग ऑक्सिन्स की लेंगे उतनी साइटोकिन्स की लेंगे कैलस फॉर्मेशन के लिए। So option A is correct. आगे फर्दर जाकर इसी के रिलेटेड एमसीक्यू आएगा, हम लोग को भी डिस्कस करेंगे। एमसीक्यू नंबर फिफ्टीन में कहते हैं which vector which vector is most is widely used in the crop improvement. Option A plasmid, option B cosmid, option C phasmid, option D agrobacterium. तो हमारे पास जो widely use in crop improvement में हम लोग वो यूज़ करते हैं तो हमारे पास वो होता है cosmid. So option B is correct, ठीक हो गया। नेक्स्ट कहते हैं process of the binding the primary to the denatured strand.
Option A denaturation, option B annealing, option C renaturation, option D extension. ठीक है, अब देखिए मोस्टली स्टूडेंट्स यहाँ पर डिनेचुरेशन लगाया होगा, लेकिन ये एनीलिंग है। ठीक है, जिन कहते हैं कि प्राइमर को हम लोग जो है वो डिनेचर्ड, अब स्ट्रैंड डिनेचर्ड हो चुका है, डिनेचुरेशन का प्रोसेस हो गया, उसके बाद एनीलिंग होती है। ठीक है, तो वो हमारे पास option B is correct. Next हमारे पास एमसीक्यू नंबर सेवनटीन में कहते हैं which type of the primer is used in the PCR. Option A DNA primer, option B RNA primer, option C recombinant primer, option D large RNA primer. तो हम लोग जो है वो पीसीआर में हम लोग जो है वो डीएनए प्राइमर यूज़ कर रहे होते हैं। So option A is correct. MCQ number eighteen में कहता है which one of the following techniques is used in the DNA fingerprinting. Option A western blotting, option C southern blotting, option D sorry C northern blotting and option D eastern blotting. तो साउथर्न ब्लॉटिंग जो है वो आ, हम लोग जो है वो डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की टेक्निक में जो है वो यूज़ कर रहे होते हैं। अब what is southern blotting, ये हम लोग आगे एक एमसीक्यू आएगा तो उसमें हम लोग इस चीज़ को डिस्कस करेंगे। एमसीक्यू नंबर नाइनटीन में कहता है कि which one of the following is a plasmid. तो अब देखें लाइक इस तरह की चीज़ें भी आप लोग देखें प्लाज्मिड क्या है, ठीक है, इस तरह की चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सो ऑप्शन इसमें हमारे पास जो है वो D is correct, P B R three twenty two is a plasmid. ठीक है, अब ये बाकी तीन चीज़ें क्या है ये आप लोगों ने देखनी है और कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बताना है। एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी में कहते हैं the auto radiograph is also known as option A X-ray imaging, option B gamma rays imaging, option C UV ray imaging, option D radioactive imaging. तुम्हारे पास जो है वो ऑटो रेडियोग्राफ को हम लोग जो है वो एक्सरे इमेजिंग भी कहते हैं। So option A is correct. MCQ number twenty one, the cry gene is also called option A BT gene, option B C T gene, option C H T gene and option D crop gene. तो क्राई जीन हमारे पास जो है वो बी टी जीन को हम लोग क्राई जीन भी कहते हैं। So option A is correct. MCQ number twenty two में कहते हैं the Taq DNA polymerase synthesize the new DNA strand in which end of primer. तो आप लोगों के पास वो थ्री प्राइमर से जो है वो हम लोग जो है वो उसको सिंथेसाइज करना शुरू करते हैं। So option A is correct. ठीक है, Taq DNA polymerase synthesize new new DNA strand to three prime end. ठीक है, so option A is correct. Next MCQ number twenty three में कहता है the naturally restriction enzymes are found in option A viruses, option B bacterias, option C protists, option D algae. तो हम लोग बैक्टीरिया से जो है वो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम बेसिकली इसमें होते हैं। तो ऑप्शन बी is correct. ये सिंपल कॉमन सा एमसीक्यू था। लाइक इस तरह से कॉमन एमसीक्यूज भी आने के चांसेस होते हैं। ठीक है, तो इसलिए मैंने आपसे बोला डेफिनेशंस, एग्जांपल्स, ये चीज़ आप लोगों को लाजमी पता हो। ठीक है, बाकी आप लोग चीज़ें देखते हो नहीं देखते, लेकिन ये चीज़ें मस्ट हैं।
MCQ number 24 में कहता है the prehistoric biotechnologist used which one of the following organisms to produce the edibles. Option A yeast, option B viruses, option C protozoans, option D algae. तो वो यीस्ट है, ठीक है। <clears throat> अब यीस्ट एडिबल के क्या मतलब है, जो कि खाने के काबिल हो। अब यीस्ट देखो हम लोग अपने लाइक फ्लोर्स में यूज़ कर, आटे में यूज़ करते हैं, उसको खमीर करने के लिए या डिफरेंट चीज़ों में बेकिंग में यूज़ कर रहे होते हैं। तो means it is edible. Option A is correct. MCQ number 25 में कहता है कि which bond is cleaved by endonucleases. Option A covalent bond, option B hydrogen bond, option C phosphodiester bond and option D all of these. तो आप लोगों के पास जो एंडोन्यूक्लियसेस होता है वो इन तीनों बॉन्ड्स को आ, क्या करता है, क्लीव करता है, ठीक है। So option D is correct. MCQ number 26 में कहता है it is not used as a selectable marker for the identification of transformed clones. Option A Panadol, option B tetracycline, option C ampicillin, option D kanamycin. तो आप लोगों के पास जो पेनाडोल होता है उसको हम लोग यूज़ नहीं कर रहे होते, ठीक है, as an selective marker for the identification of transformed genes या ट्रांसफॉर्म्ड क्लोन्स, तो उसको हम लोग तो हम लोग पेनाडोल यूज़ नहीं कर रहे थे, टेट्रासाइक्लिन, एम्पीसिलिन एंड कैनामाइसिन यूज़ कर रहे होते हैं। So option A is correct. MCQ 27 में कहता है buffer used in the electrophoresis for the separation of the DNA fragments. Option A tris acetate EDTA, option B tris acetate NaOH, option C tris borate borate HCl and option D none. तो हम लोग tris acetate EDTA use कर रहे होते हैं, so option A is correct. MCQ number 28 में कहता है the similarity in genome sequencing of any two person is. अब इस तरह का आप लोगों को आगे एक और एमसीक्यू भी मिलेगा, ठीक है, जिसमें उसने यहाँ पर सिमिलरिटी का पूछा है, लेकिन आगे जाकर उसने डिफरेंस का पूछा कितने परसेंट डिफरेंस है। सिमिलरिटी हमारे पास जीन्स, ये हमारे पास जो दो परसेंट हो उनके जीनोम में एक सीक्वेंस में हमारे पास 99% सिमिलरिटी होती है, सिर्फ एक परसेंट हमारे पास डिफरेंसेस आते हैं, ठीक है। इसी के रिलेटेड आगे और एम पी एम सी क्यू है वो भी हम लोग देखते हैं। एम सी क्यू 29 में कहते हैं which if which one of the following compound is missing then bacteria can not increase the number of its plasmid copies. Option A antibiotic resistant genes, option B origin of replication, option C cloning site and option D ligase enzyme. तो सिंपल is that ये हमारे पास ओरिजिनेशन ऑफ रेप्लिकेशन अगर ना हो तो हमारे पास जो है वो प्लाज्मिड कॉपीज़ जो है वो नहीं बन सकती या उनके नंबर में इंक्रीमेंट नहीं आ सकता। So option B is correct. अगर आप लोगों को याद हो कि पिछले एक दो टेस्ट में भी मैंने ये एमसीक्यू दिया था और इसी टेस्ट में भी मैं एक ऊपर एमसीक्यू था जो कि ओरिजिनल ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन के रिलेटेड था, तो आप लोगों का I think काफ़ी ये कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो गया होगा कि हमारे पास ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन ना हो तो हमारे पास डीएनए की या प्लाज्मिड कॉपीज़ बनती नहीं है, तो आगे हमारे पास प्रोसेस प्रोसीड ही नहीं करता, ठीक है। So option B is correct. Next हमारे पास एमसीक्यू नंबर 30 में कहता है the primer used in PCR has a sequence of bases. Option A 8, option B 12, option C 1, option D 20। ये भी I think किसी प्रीवियस टेस्ट में मैंने ये एमसीक्यू दिया था, तो हमारे पास जो है वो 20 हमारे पास जो है वो प्राइमर यूज़ होते हैं पीसीआर।
जिनके बेसिस हमारे पास वो ट्वेंटी होता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू थर्टी वन में कहते हैं the restriction enzymes are of the great use in the genetic engineering because option A they cut the DNA at specific base levels, option B uh, they, they, they cut DNA at several specific levels, option C they help in binding of the pieces of the DNA, option D uh, they are nucleases. तो I think ये मैंने भी ये भी एमसीक्यू पिछले किसी टेस्ट में दिया होता था। आप लोग हमेशा ध्यान में रखें कि जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स होते हैं इसको हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग में यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि ये कट करते हैं डीएनए को स्पेसिफिक बेस लेवल से, ठीक है। So option A is correct. Simple simple MCQs है, बहुत ज़्यादा डिटेल की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट एमसीक्यू थर्टी टू में कहता है any DNA molecules having the foreign DNA is called, option A mutant, option B recombinant, option C crossing over, option D none. तो जब भी हमारे पास जो है वो uh, <clears throat> कोई ऐसा डीएनए मॉलिक्यूल जिसमें हमारे पास फॉरेन डीएनए हम लोग इंसर्ट करते हैं या आ जाए, इंसर्ट करते हैं आगे इधर से जाए, तो उसको हम लोग रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहते हैं, ठीक हो गया। Option B is correct. MCQ thirty three में कहता है if the primer annealing temperature is increase to ninety four degree what will happen. तो आप लोग बात सिंपल एनीलिंग नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि 94 पे हमारे पास <clears throat> एनीलिंग नहीं होगी। कहता है कि if primer annealing temperature is increase to 94 degree what will happen, ठीक है। So option C is correct. MCQ thirty four में कहता है under the UV illumination the DNA bands are seen in agarose gel due to the which one of the following, option A agarose, option B change in DNA, option C fluorescent dye, option D radioactive dye. तो फ्लोरेसेंट डाई की वजह से हमारे पास जो है वो हम लोग उसको एग्रोस जेल में जो है वो देख सकते हैं, ठीक है। Option C is correct. MCQ number thirty five में कहते हैं for the location of the for the location और detection of the gene in the DNA library which one of the following is used. तो हम लोग सिंपल है दैट किसी कोई लाइक किसी चीज़ को लोकेट करना हो या किसी चीज़ को डिटेक्ट करना हो इसमें जीन को सॉरी डीएनए लाइब्रेरी के अंदर, तो हम लोग जो है वो प्रोब को यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। प्रोब हमारे पास ऐसी चीज़ है जिसको हम लोग यूज़ करते हुए किसी भी चीज़ को डिटेक्ट कर सकते हैं, किसी चीज़ को लोकेट कर सकते हैं। So option B is correct. MCQ thirty six में कहता है individuality of every person is maintained by the nucleotide genome sequence difference by. पिछला जो एमसीक्यू था उसमें उसने सिमिलरिटी को पूछा था, सिमिलरिटी मैंने आपसे पहले कहा कि 99% है और डिफरेंट डिफरेंस कितने वन परसेंट। सो इसमें हमारे पास अब डिफरेंस का पूछे तो ऑप्शन ए is correct. पिछले एमसीक्यूज में उसने सिमिलरिटी का पूछा था तो इसलिए हमने कहा था कि 99%, सिंपल एज that. अब देखें for for callus formation the auxin and cytokinins are required in which ratio, option A one ratio one, option B one ratio two, option C two ratio one, option D one ratio three. Simple is that हम लोगों ने कहा था पिछले, अब देखिए पिछले टेस्ट में भी, एक टेस्ट में नहीं बल्कि दो तीन टेस्ट में ये एमसीक्यू मैंने आपको दिया है, ठीक है। बैलेंस रेशो में हम लोग यूज़ करते हैं, आ, हमेशा ध्यान में रखें कि ऑक्सिन और साइटोकिन्स को वो MCQs भी आप लोगों ने देखे होंगे। अब इसी सेम टेस्ट में आप लोगों ने प्रीवियस MCQs में भी देखा होगा, मैंने आपसे क्वेश्चन किया कैलस फॉर्मेशन में कौन कौन से एंजाइम यूज़ होते हैं, तो वो भी ऑक्सिन एंड साइटोकिन्स है। अब देखिए यहाँ पर बैलेंस्ड, अब लाजमी नहीं है कि आपको ऑप्शन में बैलेंस या ये वो this and that इस तरह से लफ्ज़ है, आप लोगों को वन रेशो रेशोज़ की फॉर्म में भी दे सकता है। तो बैलेंस की रेशो, आप ऑप्शन ए को देखें one ratio one same ratio है, so option A is correct. MCQ thirty eight में कहता है plant or animal modified by genetic engineering is called option A transgenic, option B probe, option C recombinant, option D जो है वो प्लाज्मिड है। तो <clears throat> ऐसा प्लांट या एनिमल जिसको हम लोग जेनेटिकली जो है वो मॉडिफाइड करते हैं तो उसको हम लोग ट्रांसजेनिक प्लांट या एनिमल कहते हैं। So option A is correct. अब सेम चीज़ उसने जो है एमसीक्यू नंबर थर्टी नाइन में बोली, organism that receive the genes from the other organism, तो वो भी ट्रांसजेनिक प्लांट या ऑर्गेनिज्म ही होता है, प्लांट एनिमल या ऑर्गेनिज्म बोले, so option B is correct. ठीक है, अब यहाँ पे इसने ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म की थोड़ी ट्रांस इसकी डिफरेंट डेफिनेशंस आप लोगों से पूछी है। अब आप लोगों को यहाँ पर एक और चीज़ बताऊँ कि आप लोगों को मैंने पिछले प्रीवियस टेस्ट में भी एक बात की थी कि आपको पता हो कि फ़र्स्ट ट्रांसजेनिक प्लांट कौन सा है और फर्स्ट ट्रांसजेनिक एनिमल कौन सा है। अगर आपको पता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में अंदर उसको लिखो, अगर नहीं पता तो आप लोग सर्च करके यहाँ पर टाइप करो कि हमारे पास फर्स्ट ट्रांसजेनिक प्लांट कौन सा है एंड फर्स्ट ट्रांसजेनिक एनिमल कौन सा है। ठीक, नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर फोर्टी में कहता है टिश्यू प्लाज्मिनोजेन, ठीक है, activated TPA is used for option A treating anaemia, option B bone marrow transplant, option C treating the breast cancer, option C dissolving the blood clots. तो ये एमसीक्यू मैंने पहले भी आपको किसी टेस्ट में दिया था। तो हमारे पास हम लोग जो टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर होता है यानी कि टीपीए, उसको हम लोग यूज़ करते हैं for treating the no sorry for dissolving the blood clots, option D is correct. MCQ forty one में कहता है कि which sorry what was the world's first ever mammal to be successfully cloned from an adult cell, option A sheep, option B monkey, option C cow and option D calf. तो आप सब लोगों को पता है कि वो शीप थी जिसको डोली उन्होंने कहा था, D O double L Y, ठीक है, so option A is correct. ठीक है, उसको फर्स्टली उन्होंने क्लोन किया था, option A is correct. MCQ number forty two वो टू में कहता है what is C D N A, option A circular D N A, option B clone D N A, option D sorry option C D N A produced from the reverse transcription of the R N A, option D cytoplasmic और डी एन ए। अब मोस्टली स्टूडेंट्स ने यहाँ पर सर्कुलर डीएनए या कुछ ने क्लोन डीएनए जो है वो टिक किया होगा, लेकिन हमारे पास जो C D C D N A होता है ना, इसका मतलब है कि हमारे पास DNA produced from the reverse transcription of RNA, so option C is correct. ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास कहता है the E coli enzyme is obtained from option A viruses, option B Salmonella, option C E coli, option D Penicillium. तो हमारे पास जो इकोराई था, या उन्होंने इकोलाई से जो है वो ऑब्स्ट्रैक्ट किया था या ऑब्टेन किया था इस इस एंजाइम को, option C is correct. MCQ number forty four में कहता है द पीसीआर. अब पीसीआर में डिनेचुरेशन, प्राइमर एनीलिंग, एक्सटेंशन, कहते हैं the order of the processing of PCR यानी कि पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। तो बिल्कुल ये ट्रू है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसको डिनेचर करते हैं, उसके बाद हमारे पास प्राइमर एनीलिंग होती है, उसके बाद लास्ट पे एक्सटेंशन होती है। तो ये जो सीक्वेंस उन्होंने दी है पीसीआर की ये ट्रू है, so option A is correct. अच्छा, यहाँ पर जो है वो बताने का मकसद जस्ट ये था कि समटाइम्स इस तरह से आप लोगों को स्टेप्स की सीक्वेंस भी पूछ लेते हैं एमसीक्यूज़ के अंदर, तो वो आपको पता होनी चाहिए। तो इस एमसीक्यू का बेसिकली मकसद वो था, ठीक है। नेक्स्ट मेरे पास एमसीक्यू फोर्टी फाइव में कहता है कि what sorry which one of the following is not the characteristic of P B R three twenty two. Option A, it is the first artificial cloning vector constructed in 1977 by the Boyer and पता नहीं Rod Rodriguez. Option B, most widely used vector, uh, versatile and easily manipulated vector. Option C में कहता है it has uh, two antibiotic resistant genes, uh, TET and AMP. Option D में कहता है does not have the restriction site for S A L one. तो ऑप्शन डी हमारे पास जो है वो जो है वो करेक्टर नहीं है P B R three twenty two का, क्योंकि हमारे पास इसमें होता है restriction site for S A L one, ठीक है। So option D is correct. यहाँ पर इसमें लिखा है इट डज नॉट हैव, तो इसमें होता है, so option D is correct. MCQ forty six में कहता है कि which one of the following is a specific molecular scissor. Option A ligase, option B helicase, option C DNA polymerase and option D restriction endonuclease. तो हमारे पास जो है वो मॉलिक्यूलर सीजर जो है वो या स्पेसिफिक मॉलिक्यूलर सीजर हमारे पास कौन सा है, वो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस है। यानी कि हम लोग जीन ऑफ इंटरेस्ट निकालने के लिए हम लोग इसको रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस को यूज़ कर रहे होते हैं, यानी कि एक मॉलिक्यूलर सीजर है, ठीक है। सो ऑप्शन इंसर्ट नहीं बल्कि लेने के लिए किसी दूसरे DNA like gene of interest लेने के लिए, so option D is correct. Next MCQ number forty seven में कहते हैं the restriction enzymes belong to larger group of the enzymes which is option A ligase, option B kinase, option C nuclease and option D polymerase. तो हमारे पास जो है वो uh, इसमें न्यूक्लियस ऑप्शन जो है वो हमारे पास करेक्ट है कि restriction enzymes belong to larger group of enzyme जो हमारे पास न्यूक्लियस है, ठीक है, ऑप्शन सी इज़ करेक्ट। इस तरह से देखो ये कॉमन कॉमन एमसीक्यूज़ हैं, तो इस तरह की चीज़ें आप लोग कोशिश करें कि इस चैप्टर में से जो है वो आप लोग देख लें। तो यही इसी तरह के एमसीक्यूज़ होते हैं, कोई लाइक रॉकेट साइंस जैसे एमसीक्यूज़ नहीं होते, ठीक है। एमसीक्यू फोर्टी एट में कहते हैं the enzymes used for joining the two DNA fragments, option A option A ligase, option B reverse reverse sorry option B restriction endonuclease, option C gyrase and option D DNA polymerase. तो यार अगर आ, मैं आपको अपनी मर्तबा वाला टेस्ट के बारे में बताऊं तो हमारी मर्तबा इस चैप्टर में से ये ये वाला एमसीक्यू आया हुआ था, ठीक है। डीएनए लाइगेस लाइगेस आप लोग इसको जहन में बैठा लो, ये एमसीक्यू मैंने आपको पहले भी दिया हुआ है किसी टेस्ट के अंदर।
अभी फिर दे रहा हूँ, वजह क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो लाइक इंपॉर्टेंट MCQs होते हैं ना, मैं उनको फिर बार बार लाइक रिपीट कर रहा होता हूँ डिफरेंट टेस्ट के अंदर, ताकि आप लोगों की रिवीजन हो जाए और फर्दर वो चीज़ आप लोगों के दिमाग में बैठ जाए, क्योंकि एक मरतबा चीज़ को देखने से नहीं बैठती वो चीज़, वो भूल जाती है। बार बार इस तरह जो MCQs repeat हो रहे थे, this means that MCQs important हैं, तभी वो मैं ऐड कर रहा होता हूँ, ठीक है। तो आप लोग कोशिश किया करें कि लाइक इन MCQs पर फोकस किया करें और इनको कोशिश कर लिया करें कि अपने लाइक फिंगर प्रिंट्स पर, सॉरी फिंगर प्रिंट्स करूँ, फिंगर टिप्स पर इनको याद कर लिया करें, सो that next time इनको रिवाइज़ करने की ज़रूरत ना पड़े। और टेस्ट में अगर ये MCQ आते भी हैं और आएंगे इंशाल्लाह, तो आप लोग उनको बिल्कुल फर्स्ट ग्रो थ्रू में जो है वो उसको अटैम्प्ट कर सके। सो आप हमारे पास जो लाइगेस एंजाइम है ये हम लोग यूज़ करते हैं for joining the two DNA fragments, ठीक है। डीएनए फ्रैगमेंट्स, दो डीएनए फ्रैगमेंट्स को कंबाइन करने के लिए, ज्वाइन करने के लिए, उनको अटैच करने के लिए हम लोग लाइगेस यूज़ कर रहे होते हैं। So option A is correct. MCQ number 49 में कहता है agarose extracted from the seaweeds is used for option A spectrophotometer, option B tissue culture और ऑप्शन सी पीसीआर, और आप लोगों के पास जो ऑप्शन डी है वो है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। तो हम लोग जो है वो एग्रोस को हम लोग जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में यूज़ कर रहे होते हैं। अब यहाँ से आप लोगों का एक और MCQ point भी क्लियर हो रहा है, आपसे क्वेश्चन कर सकते हैं कि the agarose extracted from, तो agarose is extracted from seaweeds. Next हमारे पास MCQ number 50 में कहता है the rising of dough is due to option A production of carbon dioxide, option B emulsification, option C hydrolysis of wheat flour starch into the sugar and option D multiplication of yeast. तो यार डो की राइजिंग, लाइक हम लोग देखें अक्सर घरों में हम लोग खमीर जो है वो यानी कि यीस्ट यूज़ करते हैं अपने लाइक आटे के अंदर, ठीक है। और आप लोगों ने देखा कि कुछ देर बाद जो है वो वो जो लाइक फ्लोर होता है वो लाइक उसका जो साइज़ जो है वो इंक्रीज़ हो रहा होता है। कहते हैं कि वो क्यों होता है, तो हमारे पास वो इसलिए होता है क्योंकि हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही होती है। Option A is correct, कि हमारे पास प्रोडक्शन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड हो रही होती है। MCQ 51 में कहता है the enzymes catalysing the removal of nucleotides from the end of DNA, option A exonuclease, option B endonuclease, option C Hind two and option D DNA ligase. तो यार सिंपल is that जब हम लोग किसी चीज़ को जो है वो रिमूव करते हैं या न्यूक्लियोटाइड को रिमूव करते हैं किसी भी डीएनए के एंड से, तो उसके लिए हम लोग जो है वो एक्सोन्यूक्लियस यूज़ करते हैं, ठीक है। एक्सो आउटसाइड यानी कि उसको निकालने के लिए, आउटसाइड निकालने के लिए हम लोग उसको एक्सोन्यूक्लियस यूज़ करते हैं, नेम से इंडिकेट हो रहा है, so option A is correct. आगे जाकर हम लोग एंडोन्यूक्लियस का भी देखेंगे तो वो आपको वहाँ पर क्लियर हो जाएगा कि एंडोन्यूक्लियस का क्या फंक्शन है। नेक्स्ट हमारे पास MCQ 52 में कहते हैं in gel electrophoresis the DNA molecules are separated on the basis of their. अब अब यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट जो है वो आल को टिक किया होगा on the basis of size and charge. तो हम लोग सिर्फ और सिर्फ साइज़ की बेस पर जो है वो डीएनए मालिक्यूल्स को जो है वो सेपरेट कर रहे होते हैं, ठीक है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर। तो option A is correct, only size. MCQ 53 में कहता है the bacteria protect themselves from the viruses by fragmenting viral DNA with option A endonucleases, option B exonuclease, option C ligase, option D gyrase. तो देखो हम लोगों ने पहले एक्सो की बात की थी कि हम लोग उसको बाहर निकालते हैं, तो हम लोग एक्सो यूज़ कर रहे थे। यहाँ पर कहते हैं bacteria protect themselves from the viruses by fragmenting the viral DNA, तो एंडोन्यूक्लियस होता है, ठीक है। एंडोन्यूक्लियस प्रोटेक्शन करता है और एक्सोन्यूक्लियस उसको बाहर निकालता है, सिंपल एज that. यहाँ पर option A is correct. MCQ fifty fifty four में कहते हैं the excision and insertion of the genes is called option A genetic engineering, option B cytogenetics, option C biotechnology, option D none. तो हमारे पास जो एक्सीजन एंड इंसर्शन, एक्सीजन यानी कि निकालने को कहते हैं, एंड इंसर्शन ऑफ जीन्स, तो उसको हम लोग बेसिकली जेनेटिक इंजीनियरिंग कह रहे होते हैं। Option A is correct. Simple simple like definition type MCQs हैं। एमसीक्यू 55 में कहता है in genetic engineering the antibiotics are used as option A selectable markers, option B to select the heredity vectors, option C to keep the culture from the uh, infection, to keep the to keep the culture free from infection, option D uh, as the sequence from where the replication starts. तो सिंपल एज that हम लोग जो है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंडर uh, जो एंटी एंटीबायोटिक्स को यूज़ कर रहे होते हैं वो हम लोग as an selectable markers use कर रहे होते हैं। Like simple selected markers means that कि हम लोग देखो जीन ऑफ इंटरेस्ट किसी डीएनए से निकालते हैं ना, ठीक है, तो उसके लिए जो हम लोग वो यूज़ कर रहे होते हैं तो वो हमारे पास हम लोग एंटीबायोटिक्स वगैरह ये चीज़ें यूज़ कर रहे होते हैं। So option A is correct. MCQ number 56 में कहता है which one of the following is considered as the natural genetic engineer of the plant. Genetic engineer of the plant हमारे पास जो है वो एग्रोबैक्टीरियम एग्रोबैक्टीरियम है, so option B is correct, ठीक है। ये एमसीक्यू इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों ने अपने ध्यान में रखना है कि Agrobacterium is considered as the engineer of plant. MCQ 57 में कहता है which one of the following is required to facilitate the cloning into a vector. Option A origin of replication, option B selectable markers, option C cloning site and option D all of these. अब देखिए इसमें भी ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है। अब ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट I think यहाँ पर आप लोगों का काफ़ी अच्छा खासा बिल्डअप हो गया होगा। हम लोगों ने ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन पर तीन से चार एम सी क्यूज जो है वो इस सिर्फ इस टेस्ट में जो है वो डिस्कस किए हैं, ठीक है। यहाँ पर so option A is correct कि हम लोग उसके थ्रू हम लोग जो है वो फैसिलिटेट करते हैं cloning into a vector. MCQ 58 में कहते हैं which which is obtained from the genetic engineering. Option A golden rice, option B haemoglobin, option C glucose and option D all. तो हम लोग जो है वो गोल्डन राइस को लाइक जेनेटिकली वो कर रहे होते हैं, प्रोड्यूस कर रहे होते हैं या थ्रू जेनेटिकली जेनेटिक इंजीनियरिंग हम लोग उसको ऑब्टेन कर रहे होते हैं। ऑप्शन ए इज़ करेक्ट. इस तरह की बाकी चीज़ें बुक में मेंशन है तो आप लोग लाजमी देखें। एम सी क्यू फिफ्टी नाइन में कहते हैं the denaturation temperature in P C R, तो सिंपल वो नाइन्टी फोर होता है, ठीक है। आप लोगों को जिस जितने भी टेम्परेचर आप लोगों के इधर डिफरेंट स्टेप्स में मेंशन है, लाइक वो पी सी आर है या कोई भी मेथड है, टेक्निक है, मैकेनिज्म है, तो आप लोगों को ये डिनेचुरेशन टेम्परेचर इस तरह की चीज़ याद होनी चाहिए, ठीक है। अब उसने पी सी आर के अंदर डिनेचुरेशन टेम्परेचर का पूछा तो हमारे पास वो नाइन्टी फोर डिग्री सेंटीग्रेड है। ऑप्शन बी है करेक्ट। अब last but not the least M C Q number sixty, southern blotting is. मैंने आपसे पहले कहा था कि हम लोग इस एम सी क्यू को डिस्कस करेंगे, सॉरी साउथर्न ब्लॉटिंग को डिस्कस करेंगे। ऑप्शन ए में कहते हैं attachment of primers to DNA fragments. Option B कहते हैं transfer of the DNA fragments from the electrophoresis gel to a nitrocellulose sheet. Option C में कहते हैं comparison of the DNA fragments to two sources. Option D में कहते हैं transfer of the DNA fragments to electrophoresis gel from the from the cellulose membrane. Simple is that हमारे पास जो है वो इलेक्ट्रो सॉरी साउथर्न ब्लॉटिंग में हम लोग क्या करते हैं, डीएनए फ्रैगमेंट्स को ट्रांसफ़र करते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस जेल से नाइट्रोसेलुलोज शीट पर, तो उसको हम लोग साउथर्न ब्लॉटिंग कहते हैं। तो ये तो आप लोगों के पास जो है बायोटेक्नोलॉजी से लाइक एम सी क्यूज़। उम्मीद है कि आप लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा होगा इसमें, ठीक है। और बस ये इसी तरह के एम सी क्यूज़ होते हैं बायोटेक्नोलॉजी वाले इसमें से चैप्टर में से। तो आप लोग कोशिश करें कि अगर फर्दर आप लोग करना चाहते हो तो आप लोग जस्ट सिंपल अपने टेक्स्ट को रीड करें, वहाँ से इस तरह के जो पॉइंट्स आपको मिलते हैं उनको आप लोग जस्ट अपने पास नोट करें, तो यही आप लोगों के पास एम सी क्यूज़ पॉइंट्स होते हैं। असल में मोस्टली स्टूडेंट को पता नहीं होता कि कौन सा एम सी क्यू पॉइंट है और कौन सा एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, तो उस चीज़ में वो कंफ्यूज हो जाते हैं और उनको समझ नहीं आती कि किस चीज़ को वो अपने जहन में रखें, ठीक है, किस चीज़ को याद करें और किस चीज़ को जोड़ें। तो वो काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाता है स्टूडेंट्स के लिए चीज़ों को मेमोराइज़ करना या वो दिस एंड that. हाँ, तो उम्मीद है कि आप लोगों ने यहाँ से काफ़ी कुछ रिवाइज़ किया होगा, ठीक है। अगर स्टिल जो है वो आप लोगों के चैप्टर में कोई मसला वगैरह होता है तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.